नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नियुक्ति नियमावली पर कैबिनेट की आज लगेगी मुहर। सरकारी विभागों में रिक्त पदों पर नियुक्तियों के सिलसिले में कैबिनेट की शुक्रवार को होने जा रही बैठक काफ़ी अहम होगी। इस बैठक में गृह, कारा एवं आपदा विभाग, ग्रामीण विकास विभाग और उद्योग विभाग के अलावा लगभग दो दर्जन विभागों की नियुक्ति नियमावली को मंजूरी मिलेगी। बता दें, मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद विभागों में रिक्त पदों को भरने के लिए नियुक्ति नियमावली की विसंगतियां दूर की गई है। तमाम विभागों के विभिन्न संवर्गों में रिक्त पदों पर नियुक्तियों के लिए नियुक्ति नियमावली बनाई गई है। जानकारी के अनुसार दो दर्जन से अधिक विभागों की 125 से अधिक संवर्गों में नियुक्ति के लिए नियुक्ति नियमावली बनाई जा रही है। इन सभी को मंजूरी शुक्रवार को कैबिनेट में मंजूरी दी जा सकती है। झारखंड के कई इलाकों में 14 और 15 नवंबर को बारिश हो सकती है। बता दें, मौसम विभाग ने बताया है कि 12 और 13 नवंबर को मौसम शुष्क रहेगा। कई इलाकों में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार 14 और 15 नवंबर को पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला जिले में, वहीं राज्य के मध्य भाग में यानी रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग में मेघ गर्जन के साथ हल्की से मध्य बारिश हो सकती है। बता दें, इस दौरान अधिकतम और न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी हो सकती है, लेकिन बारिश होने की वजह से झारखंड में ठंड भी ज़्यादा लगेगी। टाटा के खिलाफ 17 नवंबर को आंदोलन छेड़ेगा झारखंड मुक्ति मोर्चा। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने 17 नवंबर को टाटा के खिलाफ आंदोलन का ऐलान किया है। बता दें, झारखंड की सत्तारूढ़ पार्टी ने उस दिन टाटा से जुड़ी कंपनियों के गेट जाम करने के अलावा माल की ढुलाई रोकने की भी चेतावनी दी है। बता दें, कदमा उलियान निर्मल महतो भवन में गुरुवार को कोल्हान प्रमंडल के तीनों जिलों की झामुमो कमेटी की बैठक हुई। इसमें टाटा मोटर्स व कमिंस का जमशेदपुर कार्यालय महाराष्ट्र के पुणे शिफ्ट करने के विरोध में 17 नवंबर को आंदोलन करने का निर्णय लिया गया है। इस दौरान टाटा स्टील, टाटा मोटर्स व कमिंस गेट को जाम किया जाएगा। साथ ही रेलवे से माल ढुलाई भी रोका जाएगा। रांची में चार कश्मीरी युवकों को स्थानीय लोगों ने पीटा। झारखंड की राजधानी रांची में एक शर्मनाक घटना घटी है। दरअसल यहां पर रह रहे कश्मीरी युवकों से कुछ स्थानीय लोगों ने मारपीट की है और उनसे पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगवाए गए हैं। हालांकि इस मामले पर पुलिस ने मामला दर्ज कर आरोपियों की तलाश में जुट गई है। पुलिस का इस मामले पर कहना है कि आरोपियों को जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा। बता दें, कश्मीरी युवकों के मुताबिक उनके साथ कुछ स्थानीय लोगों ने मारपीट कर शहर छोड़ जाने की धमकी दी है। मामले पर पीड़ित युवकों ने डोरंडा थाना में लिखित शिकायत की है।
भारत भ्रमण पर निकली विजय ज्योति पहुंची रांची। भारत पाक युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर की याद में 16 दिसंबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली के नेशनल वार मेमोरियल से विजय ज्योति भारत भ्रमण के लिए रवाना किया था। वह आज रांची पहुंची। बता दें, भारत पाक युद्ध के 50 वर्ष पूरे होने पर इस विक्ट्री फ्लेम को रवाना किया गया है। यह विक्ट्री फ्लेम जमशेदपुर से रांची पहुंची। 7 नवंबर को जमशेदपुर पहुंची थी। तीन दिन तक जमशेदपुर शहर में इसका उत्सव मनाया गया। इसे सेना के जवानों ने गुरुवार को रांची रवाना किया। रांची आने पर विक्ट्री फ्लेम का सेना के जवानों ने स्वागत किया। एमजीएम अस्पताल से नक्सली फरार। एमजीएम अस्पताल के कैदी वार्ड में भर्ती वरुण महतो नामक बंदी भाग निकला है। बता दें, सरायकेला पुलिस ने उसे नक्सली के नाम पर लेवी वसूलने के आरोप में गिरफ्तार कर जेल भेजा था। उसे इलाज के लिए एमजीएम अस्पताल के कैदी वार्ड में भर्ती किया गया था। उसके फरार हो जाने से जेल प्रशासन और पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया है। बता दें, फरार कैदी चाईबासा जिले के सोनुआ का रहने वाला बताया जा रहा है। वैसे उसका मूल निवास स्थल सरायकेला है। झारखंड के 20 सड़कों को मिली स्वीकृति, 1500 करोड़ होंगे खर्च। पथ निर्माण विभाग ने राज्य के अलग अलग जिलों के 20 सड़कों को स्वीकृति मिल गई है। इससे पहले राज्य के अड़सठ सड़क परियोजनाओं को स्वीकृति दी गई थी। इस तरह से इस साल कुल अट्ठासी सड़क योजनाओं की स्वीकृति दे दी गई है। इसके अलावा विभाग ने इंटरनेशनल जेएससीए स्टेडियम धुरवा स्थित सड़कों को दुरुस्त करने का भी निर्णय लिया है। बता दें, स्टेडियम के नॉर्थ, साउथ और वेस्ट गेट व जगन्नाथ मैदान से धुरवा गोल चक्र तक सड़कों की क्वालिटी में सुधार किया जाएगा। गुमला में पंचायत चुनाव की तैयारी शुरू। झारखंड में भी पंचायत चुनाव की घोषणा कभी भी हो सकती है और गुमला जिले में इसकी तैयारी शुरू हो गई है। बताते प्रशासन वोटर लिस्ट, बूथ सहित अन्य तैयारी में लगा हुआ है, तो वहीं दूसरी ओर चुनाव लड़ने वाले प्रतिनिधि भी इसकी तैयारी में जुट गए हैं। हालांकि इस बार कई ऐसे सीटें हैं जिनमें फेरबदल हुआ है, जिससे चुनाव की तैयारी कर रहे कई उम्मीदवारों को झटका लगा है। बता दें, गुमला जिले में एक सौ उनसठ पंचायत हैं, जिसमें मुखिया पद के लिए सभी सीट अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित कर दिया गया है। इसमें बयासी सीट महिला के लिए आरक्षित है, जबकि सतहत्तर सीट में महिला व पुरुष कोई भी मुखिया पद के लिए चुनाव लड़ सकते हैं। राज्यपाल ने राष्ट्रपति को दी टीएसी के गठन में राज्यपाल की शक्तियां समाप्त किए जाने की जानकारी। राज्यपाल रमेश बैस ने झारखंड में जनजातीय परामर्शदात्री परिषद टीएसी के गठन तथा सदस्यों के मनोनयन में राज्यपाल की शक्तियां समाप्त किए जाने की जानकारी राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को दे दी है। उन्होंने गुरुवार को नई दिल्ली में आयोजित राज्यपालों के इक्यावनवें सम्मेलन में कहा कि वे इस पर विधि परामर्श ले रहे हैं। परामर्श मिलने के बाद इस पर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने राज्य में नगर निगम, नगर पालिका के मेयर व अध्यक्ष के अधिकारों को भी सरकार द्वारा समाप्त किए जाने की भी जानकारी दी। झारखंड कैडर के वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी एसएन प्रधान बने एनसीबी के डीजी। झारखंड कैडर के उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी एसएन प्रधान को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के डीजी पद पर अस्थायी प्रतिनियुक्ति दी गई है। इससे पहले वह राष्ट्रीय आपदा मोचन बल के डीजी थे और एनसीबी के डीजी के पद पर 29 जुलाई 2021 से अतिरिक्त प्रभार में थे। अब उन्हें इस पद पर अस्थायी पोस्टिंग कर दी गई है। इनके स्थान पर गुजरात कैडर के उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के आईपीएस अधिकारी अतुल करवाल एनडीआरएफ के डीजी बनाए गए हैं। राज्य स्थापना दिवस व बिरसा जयंती पर उलीहातू आएंगे मुख्यमंत्री। केंद्र सरकार के निर्देशानुसार धरती अब्बा शहीद बिरसा मुंडा की जयंती 15 नवंबर को अब पूरे देश में जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाई जाएगी। बता दें, झारखंड सरकार भी 15 नवंबर को झारखंड अलग राज्य स्थापना दिवस व बिरसा मुंडा जयंती के अवसर पर धरती आबा की जन्मस्थली खूंटी जिले के अड़की प्रखंड के उलिहातू से पूरे झारखंड में अधिकार आपके, आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का शुभारंभ करेगी। मुख्यमंत्री Hemant Soren 15 नवंबर को बिरसा मुंडा की जयंती के मौके पर उलिहातू आएंगे। जयंती समारोह का मुख्य कार्यक्रम बिरसा मुंडा कॉम्प्लेक्स में होगा। हरी झंडी दिखाकर सांसद ने किया राजधानी एक्सप्रेस को रवाना। रांची नई दिल्ली राजधानी स्पेशल ट्रेन अब लोहरदगा टोरी लाइन होकर चलेगी। रांची स्टेशन से गुरुवार को हरी झंडी दिखाकर सांसद संजय सेठ, राज्यसभा सांसद महेश पोद्दार और विधायक सीपी सिंह ने ट्रेन को रवाना किया। बता दें, मौके पर डीआरएम प्रदीप गुप्ता के अलावा वरिष्ठ मंडल अभियंता अमित कंचन भी उपस्थित थे। सरना धर्म कोड को लेकर 6 और 7 दिसंबर को दिल्ली कूच। राजधानी रांची के हरमू स्थित देशवली सरना स्थल में गुरुवार को सरना धर्म कोड सम्मेलन का आयोजन किया गया। सम्मेलन में समाज के नेताओं ने एक स्वर में कहा कि सरना धर्म कोड हमारी पहचान है, समाज को मान्यता मिलनी चाहिए। 6 और 7 दिसंबर को सरना धर्म कोड लागू करने की मांग को लेकर सरना समाज दिल्ली कूच करेगा। सीसीएल में जूनियर डाटा एंट्री के पद पर नौकरी। सीसीएल यानी सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड में नौकरी करना चाहते हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है। दरअसल कंपनी ने 177 जूनियर डाटा एंट्री ऑपरेटर के पद पर भर्ती के लिए आवेदन मांगा है। इसके लिए अभ्यर्थियों को सीसीएल की official website central coalfield dot in पर जाकर आवेदन करना होगा। आवेदन की आखिरी तिथि 26 नवंबर को रखा गया है।
रिम्स के छह नर्स को नियमित करने का आदेश। झारखंड हाई कोर्ट ने रिम्स अस्पताल की छह स्टाफ नर्स को 2014 से नियमित करने का आदेश दिया है। अदालत ने कहा है कि जब उनकी नियुक्ति सही है तो उन्हें सभी के समान अधिकार पाने का हक है, इसलिए उन्हें वर्ष 2014 से नियमित किया जाए, जबकि रिम्स ने उन्हें वर्ष 2018 से नियमित किया है। धन्यवाद।